हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th Geography के जितने भी चैप्टर है सबके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को फास्ट में सॉल्व करने वाले हैं। अगर आप इसको एक बार एक झलक देख लेते हैं तो आपने अभी तक में जितने भी क्वेश्चन पढ़े हैं ना सब आपके माइंड में आ जाएंगे और आप जो आंसर टिकट करोगे ऑब्जेक्टिव में वो सब सही होगा। इसलिए हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे और फास्ट में सभी चैप्टर का हम फास्ट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अभी करेंगे, तो आप लोग ध्यान से इसको देखेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे, क्योंकि ऐसे ऐसे कंटेंट हम डालते ही रहेंगे। आज आपका Geography का एग्जाम है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सभी चैप्टर के ऑब्जेक्टिव को एक बार ज़रूर देखें। तो इसीलिए हमने इसके आंसर नीचे में दिए हुए। तो प्रथम क्वेश्चन है कि कौन सामाजिक भूगोल का उपक्षेत्र नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लेंगे, चिकित्सा भूगोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है, इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि रेटजेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, ये किसने कहा, इसका आंसर हो जाएगा सी यानी कि कुमारी सैंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन विद्वान मानव भूगोल से संबंधित नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा आपको C Bertrand Russell. Next question है कि संभववाद अवधारणा में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया, इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि प्राथमिक घटक और मानवीय घटक दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवनिश्चयवाद से संबंधित कौन है, इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि टेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि प्राचीन महाकाव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक भूगोल का वर्णन नहीं करता, इसका आंसर हो जाएगा आपको ए समकालनात्मक अनुशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक और मानव के बीच पारस्परिक क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी तकनीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मानव की मूल आवश्यकताओं से संबंधित नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा आपको ए परिवहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि टेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी मात्रात्मक क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवनिश्चयवाद संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि ग्रिफिथ टेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थानिक संगठन भौगोलिक अध्ययन का उपागम रहा, इसका आंसर हो जाएगा आपको बी 1950 से 1960। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सामाजिक भूगोल की उपशाखा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि चिकित्सा भूगोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे अधिक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी भारतीय यूरोपीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है, तो चीनी तिब्बती। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन मानव भूगोल का उपागम नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा आपको सी मात्रात्मक क्रांति।
नेक्स्ट सभी ऑब्जेक्टिव है आपके दूसरे चैप्टर यानी कि विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व एवं वृद्धि से। प्रथम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है? इसका आंसर हो जाएगा ए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। जनसंख्या क्या है? जनसंख्यान सबसे अधिक है तो क्या हो जाएगा? संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत किसने दिया? इसका आंसर हो जाएगा सी नोएस्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि आवास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है किसके लिए? इसका आंसर हो जाएगा ए प्रवास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि रहन सहन की निम्न दशाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सऊदी अरब में किस दिशा के क्षेत्र में सबसे घनी आबादी प्राचीन काल से ही है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस वर्ष के आसपास विकसित और विकासशील देशों में नगरीय जनसंख्या लगभग बराबर थी? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि 1970। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा एक तथ्य नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि जनांकिकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था में जनसंख्या वृद्धि उच्च होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि दक्षिण पूर्वी एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत में पुरुष प्रवास का प्रमुख कारण कौन सा है? तो हो जाएगा काम और रोजगार, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सघन जनसंख्या वाला है? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि दक्षिण पूर्वी एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है कहाँ? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च जनसंख्या वृद्धि दर वाला देश है कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि यमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? जिसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि स्थलाकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष विश्व की मानव जनसंख्या छह अरब हुई? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस देश की जनसंख्या बढ़ने के बदले घटती जा रही है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी लाटविया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रदेशों में कौन सुप्रलेखित प्राचीनतम नगर बस्ती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि नील घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन अपकर्ष कारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व की जनसंख्या किस वर्ष सात बिलियन हो गई? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि 2011। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन देशों में कौन जनांकिकीय संक्रमण की अंतिम अवस्था में है? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलिया के आयु लिंग पिरामिड की आकृति है कौन? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि घंटी नुमा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या घनत्व का सबसे का संबंध होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि जनसंख्या एवं क्षेत्रफल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि अफ्रीका। अब आपके तीसरे चैप्टर यानी कि जनसंख्या सघन से सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। प्रथम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या संगठन का अंग नहीं, इसका आंसर हो जाएगा ए यानी कि जनसंख्या का घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत सबसे कम है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी यानी कि उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस क्षेत्र में पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के साक्षरों का प्रतिशत सबसे अधिक है? इसका आंसर हो जाएगा बी यानी कि पूर्वी यूरोप और स्वतंत्र देशों का राष्ट्रकुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक आर्थिक व्यवसाय में सम्मिलित नहीं किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि भंडारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने संयुक्त अरब अमीरात के लिए लिंग अनुपात को निम्न किया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व की जनसंख्या का औसत लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियां है। इसका आंसर हो जाएगा सी यानी कि उन्नीस सौ नौ सौ नब्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में लिंग अनुपात कैसे ज्ञात किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में उच्चतम लिंग अनुपात दर्ज किया गया कब? इसका आंसर हो जाएगा आपको लेटविया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्यतः लिंग अनुपात निम्न है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए एशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें इनमें से किन देशों में ग्रामीण क्षेत्रों में स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों की संख्या अधिक है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि कनाडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सांस्कृतिक नगर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित देशों में किसका लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि लेटविया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संख्या में कौन जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए पंद्रह से उनसठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह व्यक्ति जो एक वर्ष में एक सौ तिरासी दिनों से कम काम आ, कम दिन काम करता है कहलाता है, क्या कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा बी यानी कि सीमांत श्रमिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक का मान कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी यानी कि जीरो से एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके चौथे चैप्टर मानव विकास से। देखिए, अगर अभी तक आपने किसी को शेयर नहीं किए हैं तो प्लीज़ शेयर करें ताकि उसको भी थोड़ा सा हेल्प मिल जाए। आप अंतिम अंतिम तक तो थोड़ा सा हेल्प कर सकते हैं ना। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि और जितने भी सब्जेक्टिव बचा हुआ है, जितने भी ऑब्जेक्टिव है, जितने भी सब्जेक्ट का बचा हुआ है, सबको हम कंटिन्यू डालते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक में विश्व के निम्नलिखित देशों में से किसकी कोटि उच्चतम है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर महबूब उल हक मूल निवासी थे कहाँ का? इसका आंसर हो जाएगा बी, पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन मानव विकास का स्तंभ है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें कौन एक मध्यकालीन नगर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि आगरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक के संदर्भ में विश्व के देशों में भारत के निम्नलिखित में से कौन सी कोटि थी? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि 127। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विकासशील देशों की जनसंख्या के सामाजिक ढांचे के विकास एवं आवश्यकताओं की पूर्ति में कौन से प्रकार के संसाधन सहायक हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि प्राकृतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा देश विकासशील है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, नाइजीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन मानव विकास के मूलभूत क्षेत्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि उपरोक्त, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन मानव विकास का स्तंभ नहीं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि जनसंख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2005 के रिपोर्ट के अनुसार विश्व के कितने देशों में मानव विकास का स्तर 0.8 है? आ, से एच डी आई मतलब मानव विकास स्तर कम है 0.8। तो इसका आंसर हो जाएगा आपको कितना? सी, यानी कि संतावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि मिस्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विद्वानों में किसने मानव विकास सूचकांक का निर्धारण किया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि doctor Mahbub ul Haq. Next question है कि निम्नलिखित में कौन विकास का सर्वोत्तम संकेतक है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि गुण में धनात्मक परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में वर्ग वन के शहर या नगर की जनसंख्या होती है तो कितना? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, एक लाख से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें कौन विद्वान मानव विकास सूचकांक से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, अमर्त्य सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सड़क किस भूमि उपयोग वर्ग में आती है? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, गैर कृषिगत भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन पूर्व मध्य रेलवे मंडल का मुख्यालय है? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें विजय नगर लौह इस्पात केंद्र अवस्थित है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, छत्तीसगढ़।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है? इसका आंसर हो जाएगा औद्योगिक नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा राज्य नरोरा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा शहर तमिलनाडु का मैनचेस्टर कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, कोयम्बटूर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके प्राथमिक क्रियाएं से कि शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन कृषि आधारित उत्पाद नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि नमक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्राजील के कॉफ़ी बागान को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए, फेजेंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सी रोपण फसल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेहूं की खेती के आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि 10 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आज विश्व में लगभग कितने लोगों भरण पोषण चलवासी पशुचारण पर निर्भर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि 2 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चावल या धान की खेती संबंधित है किससे? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि गहन निर्वाहन कृषि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रबड़ का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि मलेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि के अंतर्गत हम इनमें से किसे लेते हैं? इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि के लिए इनमें से कौन सबसे अधिक उपयुक्त है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, मैदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृषि निर्धारण में किस कारक का भारत में जबरदस्त हाथ होता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस फसल की खेती में बुआई के समय कम तापमान चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस फसल की खेती पहाड़ी ढालों पर ही की जाती है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि चाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी खाद्य फसल है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, सीमांत भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खट्टे रसदार फलों की कृषि संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भूमध्य सागरीय कृषि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी रोपण फसल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहकारी कृषि अधिक सफल रही कहाँ? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डेनमार्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरोपवासियों द्वारा अपने उपनिवेशों में किस प्रकार की कृषि का विकास किया था? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि रोपण कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी एकल कृषि नहीं है नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि मिश्रित कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि अमेजन बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से देशों में गेहूं व चावल की अधिक उत्पादन की किस्में विकसित की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि मैक्सिको तथा फिलीपींस। तो माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें हमने पांच चैप्टर के सभी ऑब्जेक्टिव को कवर किए हैं। हम इससे आगे इसके छः सात जो बात की का जितने भी चैप्टर बचे हुए हैं हम इसके पार्ट टू में बना करके अभी फास्ट में फिर आपको सभी क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। इसी वजह से आप इसको एक दो बार तीन बार करके ज़रूर देख लेंगे, ताकि उसमें जितने भी क्वेश्चन आएगा ना आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होंगे। डायरेक्ट आप जो है ना टिक आउट करोगे, सब सही का सही ही होगा। और एक बात ध्यान रखना, आपको कट बिल्कुल नहीं मारना है कहीं पे, और कोई भी क्वेश्चन को बिल्कुल नहीं छोड़ना, आपको रच रच करके लिखना है। अगर आप नहीं भी लिखते हैं फिर भी आपका नंबर नहीं दिया जाएगा, अगर आप लिख लेते हैं तो चांस रहता है कि कुछ ना कुछ मिल जाए। इसी वजह से आप ध्यान से उसको लिखते रहेंगे। बाकी ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी फास्ट में शेयर करेंगे।